Brought to you by Tecno Spark 20 series smartphones.
Etah में क्यों आखिरकार कल्याण सिंह के बेटे राज Rajveer Singh को माफी मांगनी पड़ी? आज हम समझेंगे कि एटा में क्या BJP के लिए ये सीट मुश्किलों का सबब हो रहा है, तो क्यों? ये भी जानिए कि इस गुटबाजी में क्या अब BJP किसी कार्रवाई के मूड में है, क्योंकि कई सीटों पर विधायकों और सांसदों के बीच की आपसी लड़ाई अब BJP के लिए सीट फंसा चुकी है। ये भी हम समझेंगे। इसके अलावा अफजाल अंसारी की बेटी क्या उनकी जगह चुनाव लड़ सकती है? आखिर नुसरत अंसारी जिस तरीके से प्रचार कर रही है उसके मायने क्या है? कैसे वो अपने परिवार के ऊपर का लगा कट्टरपंथ का चेहरा हटाने में जुटी है और शिव मंदिर में घूम रही है, ये भी बताएंगे। और आखिर में Rajnath Singh ने आज अपना नॉमिनेशन दाखिल कर दिया और उनके नॉमिनेशन की सबसे बड़ी बात यह रही कि लखनऊ के मुसलमानों का एक बड़ा वर्ग आज उस भीड़ में दिखाई दिया। ये तमाम खबरें Aaj Ka UP में। नमस्कार, मैं हूं कुमार अभिषेक, आप देख रहे हैं UP Tak. हम हाजिर अपने न्यूज शो Aaj Ka UP लेकर। तो सबसे पहले बात करेंगे आज एटा की। जी हां, एटा में BJP के उम्मीदवार हैं Rajveer Singh उर्फ राजू भैया। राजू भैया दो बार से एटा के सांसद हैं, कल्याण सिंह के बेटे हैं, लेकिन इस बार राजू भैया को माफी मांगनी पड़ी। जी हां, वैश्यों के एक सम्मेलन में, पार्टी के सम्मेलन में उन्होंने खेद जताया और माफी मांगी। पहले उन्होंने माफी क्या मांगी मीटिंग में, हम आपको ये सुनवाते हैं। और माफी के मांगने के बाद जब पत्रकारों ने उनसे पूछा तो वो भी हम आपको सुनवाएंगे। पहले उनकी माफी सुनिए, फिर इसके पीछे की वजह बताएंगे।
ये एक वोट इस देश के लिए है। नाराजगी होगी हम दूसरे आज नहीं कल, कल नहीं परसों हम दूर कर सकते हैं, माफी मांग सकते हैं।
तो आपने देखा किस तरीके से उन्होंने शहर के वैश्य समुदाय के साथ BJP के मीटिंग में उन्होंने एक माफी मांग ली। बाद में उनसे पत्रकारों ने भी पूछा तो उन्होंने कहा कि हाँ, अपनों में आ, कुछ चीज किसी को बुरी लगती है तो खेद जताने में कोई बुराई नहीं। उनके इस बात को भी सुन लीजिए।
मैं समझता हूं कि लगभग पूरे जिले, पूरे शहर के व्यापारी वर्ग के मैन मैन लोग यहाँ पर उपस्थित हैं, मुझे आशीर्वाद देने का काम किया है। और जहाँ तक गलती की बात है, गलती तो भगवान भगवान ही तो हम है नहीं, गलती कहीं ना कहीं होती है, उसके लिए मैंने खेद प्रकट किया।
लेकिन आखिर ऐसा क्या है कि कल्याण सिंह के बेटे को, जो दो बार के सांसद हैं, उन्हें माफी मांगनी पड़ी है? दरअसल Etah में Rajveer Singh का पार्टी के भीतर बहुत विरोध है और दो बार से सांसद रहने के बावजूद वो लोगों के बीच में उस तरीके से नहीं दिखाई दिए हैं जितना लोग अपने सांसद को देखना चाहते हैं। खैर, ये कोई एक जगह की बात नहीं है, जगह-जगह BJP के उम्मीदवारों के खिलाफ एंटी इनकम्बेंसी दिखाई दे रही है। Aligarh में भी यही हुआ है। Aligarh कल्याण सिंह का गृह जिला है और Rajveer Singh का घर वहीं है, लेकिन वो चुनाव Etah से लड़ते हैं। इस बार Aligarh में बहुत घमासान हुआ है, हम आपको अलग से बताएंगे, लेकिन Etah को समझ लीजिए। इस बार प्रधानमंत्री मोदी के नाम पर वोट तो है, लेकिन प्रत्याशियों का जो विरोध है वो अब BJP को भारी पड़ता जा रहा है। दरअसल ज्यादातर प्रत्याशियों ने यह सोच रखा है कि वो कुछ करें ना करें, क्षेत्र में जाएं ना जाएं, लोगों से मिलें ना मिलें, लोगों को से ढंग से बात करें या दुत्कारें, वोट तो उन्हें मोदी के नाम पर मिलेगा। खैर, पिछले दो चुनाव से मिल भी रहा है, लेकिन शायद तीसरा चुनाव कुछ अपवाद हो जाए और कई जगहों पर जहां पर सचमुच प्रत्याशियों के खिलाफ नाराजगी है, वहां ये BJP को भारी पड़ता दिख रहा है। दरअसल यहां Rajveer Singh के खिलाफ एक पार्टी के भीतर का एक बड़ा वर्ग शामिल है, विधायक भी हैं, कई बड़े नेता, संगठन के लोग और जिले के और लोकसभा के कई नेता शामिल हैं। और लोग इतने भड़के हुए हैं, खास करके वहाँ के वैश्य सवर्ण बिरादरी, कि उन्हें लग रहा है कि इस बार ये सिर्फ मोदी के नाम पर वोट मांग रहे हैं, तो इनका विरोध करना अब मजबूरी बनती जा रही है। और यही वजह है कि जैसे ही उन्होंने भांपा कि एक बड़े वर्ग में विरोध उनका है, उन्होंने एक पार्टी के भीतर की मीटिंग में माफी मांग ली, जो मैंने अभी आपको दिखाया। लेकिन ये सिर्फ एक मीटिंग की बात नहीं है, अलग-अलग जो, जो उनकी मीटिंग्स चल रही है वहां पर उनका विरोध हो रहा है। इन विरोधों का भी कोई असर नहीं होता अगर समाजवादी पार्टी ने वहां पर नए तरीके से नए सियासी समीकरण नहीं बिठाए होते। दरअसल Etah वो सीट है जो कि अभी तक समाजवादी पार्टी इसे यादव बहुल सीट या यादव प्रत्याशी ही हमेशा उतारती आई है, लेकिन इस बार वहां पर समाजवादी पार्टी ने शाक्य बिरादरी के देवेश शाक्य को यहां से उम्मीदवार बना दिया है। सबसे बड़ी आबादी शाक्य, यादव और मुसलमानों की है और ऐसा माना जा रहा है कि शाक्य अमूमन पहले अपनी बिरादरी को वोट करते हैं, उसके बाद पार्टी को। ऐसे में पिछली बारी ये सीट Rajveer Singh ने एक लाख वोटों से जीती थी, लेकिन इस बार शाक्य और अखिलेश यादव का, समाजवादी पार्टी का अपना वोट बैंक मिलकर इस Etah में उसने BJP के लिए बड़ी चुनौती खड़ी कर दी। और यहां से Rajveer Singh को लगने लगा है कि कहीं ये सीट फंस न जाए, कहीं ऐसा न हो कि BJP में मोदी के नाम पर वोट मांगते मांगते उनके नीचे की जमीन ही खिसक जाए। और इस बार सचमुच यहां पर लड़ाई बेहद कड़ी है। इसलिए जिस बिरादरी में, जिस जगह पर उन्हें लग रहा है कि यहां पर लोगों में नाराजगी है, लोगों में आक्रोश है, अब Rajveer Singh राजा भैया, राजू भैया उनसे माफी भी मांग ले रहे हैं, खेद भी जता दे रहे हैं। लेकिन क्या लोग मानेंगे, ये एक बड़ा सवाल है। अब उनकी सीधी लड़ाई, चूंकि वो लोधे बिरादरी से आते हैं, लोध सबसे बड़ी जाति है वहां, और माना जा रहा है कि BJP का वोट बैंक और लोध बिरादरी की जो वोट है वो BJP को एक विनिंग कॉम्बिनेशन देता है। और उसमें भी पिछली बार शाक्यों ने पूरी तरीके से BJP का समर्थन किया था, लेकिन इस बार ये आमने सामने की लड़ाई हो गई है, बहुत कांटे का टक्कर टक्कर बनती जा रही है। ऐसे में अगर BJP के मतदाता, BJP का कोर वोट बैंक भी उनसे नाराज हो गया तो फिर उनके लिए यहां जीतना मुश्किल हो जाएगा। यही वजह है कि अब Rajveer Singh BJP के नेताओं और कार्यकर्ताओं से खेद जता रहे हैं, माफी मांग रहे हैं। देखना है कि लोग मानते हैं या नहीं, आखिरी वक्त में क्या वो मोदी के नाम पर वोट करते हैं या फिर नाराजगी हावी रहती है। हमारी नजर इस खबर पर बनी रहेगी। अभी दूसरे चरण के चुनाव में Aligarh का चुनाव हो गया। Aligarh का चुनाव और Etah का चुनाव दोनों एक दूसरे से जुड़ रहा है। एक Etah का चुनाव तीसरे चरण में है, Aligarh का चुनाव दूसरे चरण में हो गया। Etah से Rajveer Singh चुनाव मैदान में है BJP से, और Aligarh उनके घर की सीट है, यानी कि उनका गृह जिला है। आ, वो कल्याण सिंह की जन्मभूमि, कर्मभूमि दोनों रही है। लेकिन इस बार Aligarh में BJP को भारी मुश्किलों का सामना करना पड़ा है। BJP के सतीश गौतम, जो यहां से इस बार उम्मीदवार थे, पिछली बार भी वह सांसद थे, उनके खिलाफ भी जमकर पार्टी के भीतर गुटबाजी हुई और कहा तो यह जा रहा है कि कई बड़े नेता उसमें शामिल रहे हैं। यहां तक कि संगठन में भी सतीश गौतम का विरोध रहा है। सतीश गौतम के करीबियों की माने तो वहां पर जो Rajveer Singh के करीबी थे उन लोगों ने आ, पार्टी को डैमेज किया है। खैर, अभी तो ईवीएम में मत बंद है। क्या सचमुच BJP के भीतर अब एक आंतरिक लड़ाई छिड़ी हुई है? क्या BJP के भीतर एक दूसरे को निपटाने की होड़ लगी हुई है? पश्चिमी उत्तर प्रदेश के कई लोकसभा क्षेत्रों में यह देखने को मिल रहा है कि प्रत्याशी के खिलाफ पार्टी के भीतर ही कई लोग खड़े हो रहे हैं, कोई चुपचाप तो कोई खुलकर। ऐसे में कई सीटें BJP के लिए मुश्किल में पड़ गई, चाहे मेरठ हो या फिर Aligarh. इन दोनों सीटों पर मार्जिन जीत का कम था और यहां पर BJP के भीतर प्रत्याशियों का विरोध काफी ज्यादा था। यानी कि 2019 में यहां मार्जिन कम था लेकिन विरोध ज्यादा था इस बार। ऐसे में चर्चा यह है कि पार्टी के नेता अब एक दूसरे को निपटाने में जुटे हैं और इसका खामियाजा BJP को उठाना पड़ रहा है। BJP के प्रदेश नेतृत्व तक ये बात बहुत सीरियस तौर पर पहुंची है और अब जो जानकारी मिल रही है उसके मुताबिक कई लोगों के खिलाफ बड़ी कार्रवाई होने वाली है और इसमें जिले और लोकसभा स्तर के जो बड़े नेता हैं, जिसमें जिला उपाध्यक्ष के स्तर के नेता, संगठन के नेता, ऐसे नेताओं पर अब कार्रवाई की बात हो रही है। यहां तक कि Aligarh के चुनाव खत्म होने के बाद चर्चा यह है कि Aligarh के चार बड़े नेताओं पर निष्कासन की तलवार लटक रही है और पार्टी ने इसे बड़े सीरियस तौर पर लिया है, क्योंकि एक एक सीट पर जिस तरीके से पार्टी के भीतर की कलह और लड़ाई ने पार्टी के BJP के उम्मीदों को एक तरीके से झटका दिया है, संभावनाओं को कमजोर कर दिया है, उससे अब पार्टी के भीतर भी हड़कंप मचा हुआ है। और इस हड़कंप का खामियाजा ये कि इस चुनाव के बीच में ही कई नेताओं पर कार्रवाई की तैयारी चल रही है। खैर, एक ही आसरा है मोदी का नाम, और लोगों को लग रहा है कि आखिर में कितनी भी कलह क्यों ना हो जाए, लोग मोदी के नाम पर वोट करेंगे। लेकिन क्या सचमुच ये वोट होगा या फिर BJP के भीतर जो एक दूसरे को निपटाने की होड़ इन दो चरणों में दिखाई दी है, क्या वो तीसरे चरण तक भी जाएगी? हमारी नज़र इस पर भी बनी रहेगी। अब अगली खबर, और अब हम आपको ले चलते हैं गाजीपुर। और गाजीपुर में आ, अंसारी परिवार, जब भी अंसारी परिवार का नाम आता है तो आम लोगों के मन में एक छवि बनती है कि ये अंसारी परिवार कट्टरपंथ का एक बड़ा चेहरा है, खास करके मुस्लिम अल्पसंख्यक कट्टरपंथ का चेहरा बन जाता है। लेकिन इन दिनों इसी परिवार से एक ऐसी तस्वीर आ रही है जो कि हैरान करने वाली है। जी हाँ, अफजाल अंसारी अफजाल अंसारी अपने देसी अंदाज के लिए जाने जाते हैं। उनकी वेशभूषा, उनकी बातचीत से आ, वो मुस्लिम कट्टरपंथ का चेहरा नहीं झलकता। और अब उनकी बेटी नुसरत अंसारी इन दिनों अपने पिता के आ, कह सकते हैं पिता की जो चुनावी कमान है उन्होंने संभाली हुई है। लेकिन उससे पहले कई ऐसी तस्वीरें आ रही हैं जो ये दिखा रहा है कि नुसरत अपने परिवार से अलग दिख रही है। नुसरत शिव मंदिर जा रही हैं। नुसरत मंदिर मंदिर हिंदुओं के पूजा पाठ के समारोहों में शिरकत कर रही हैं। शिव चर्चा जो कि एक कह सकते हैं कि भगवान शिव के नाम पर एक नई तरीके की आ, आ, कह सकते हैं कि कल्ट है, तक तहरीक है, वो इन दिनों पूर्वांचल में खूब दिखाई देता है। वो शिव चर्चा में बैठी हुई दिखाई दे रही हैं। तो आप इन तस्वीरों को पहले देखिए कैसे नुसरत अंसारी मंदिर मंदिर जा रही हैं, महिलाओं के बीच घूम रही हैं और एक तरीके का परोक्ष चुनावी कैंपेन भी कर रही हैं। दरअसल कहा यह जा रहा है कि अंसारी परिवार अब अपनी दूसरी पीढ़ी को तैयार कर रहा है। सिबगतुल्लाह अंसारी के बेटे विधायक हो गए, जो सबसे बड़े भाई हैं। देखा जाए तो मुख्तार अंसारी के दोनों बेटे अब सियासत में हैं, अब्बास अंसारी विधायक हैं। तो अफजाल अंसारी की क्या ये बेटी नुसरत अंसारी अब अफजाल अंसारी के की राजनीतिक विरासत संभालेगी? कहा यह जा रहा है कि अफजाल अंसारी को समाजवादी पार्टी ने टिकट तो दिया है, लेकिन उनके उन्हें भी सज़ा हो चुकी है, लेकिन फिलहाल अदालत ने उस सज़ा पर रोक लगा रखी है और अब दो मई से उस सज़ा की सुनवाई शुरू होने वाली है। तो क्या ये माना जा रहा है कि अगर सज़ा पर लगी हुई अदालत की रोक हट गई हट जाएगी तो क्या अफजाल अंसारी चुनाव नहीं लड़ पाएंगे या चुनाव के बाद उनकी सदस्यता खत्म हो जाएगी? ये तमाम संभावनाएं इस वक्त दिख रही हैं। ऐसे में कहा जा रहा है कि अफजाल अंसारी अपनी जगह अपनी बेटी के लिए भी रास्ता बनाते जा रहे हैं कि अगर किसी तरह की कानूनी लड़ाई में वो फंसे, उनकी सदस्यता पर या उनके चुनाव लड़ने पर कोई खतरा आया, तो हो सकता है कि उनकी बेटी नुसरत अंसारी उनकी जगह पर आ जाएं। खास करके ये भी कहा जा रहा है कि चूंकि मई के पहले हफ्ते में यहाँ पर नॉमिनेशन है, ऐसे में ये समझ में आ जाएगा कि क्या अफजाल अंसारी चुनाव लड़ पाएंगे या नहीं। अगर किसी भी तरह के चुनाव लड़ने में उन्हें दिक्कत का सामना करना पड़ा तो हो सकता है कि उनकी ये बेटी अब उनकी विरासत को संभाले। तो इस वक्त अंसारी परिवार के भीतर भी दूसरी पीढ़ी को अपनी विरासत देने की एक सोच दिखाई दे रही है।
लेकिन अच्छी बात यह है कि ये परिवार, अब इस परिवार की जो छवि है, खास करके अफजाल अंसारी की बेटी के सामने आने के बाद, वो वहाँ पर एक कट्टरपंथ के चेहरे से कहीं ज़्यादा एक समावेशी चेहरे के तौर पर दिख रहा है। शिव चर्चा में दिख रही हैं, शिव मंदिर में दिखाई दे रही हैं, महिलाओं के बीच दिखाई दे रही हैं और हिंदुओं में ज़्यादा दिखाई दे रही हैं। तो कहीं ये इमेज बदलने की कोशिश तो नहीं, कहीं नए सिरे से इस नए सियासत को परिवार में जगह देने की कोशिश तो नहीं है। हो सकता है कि अफजाल अंसारी का ये परिवार आने वाले वक्त में आपको नए तरीके से सियासत में दिखाई दे। अब अगली खबर। और आखिर में हम आपको लखनऊ में आज Rajnath Singh के नॉमिनेशन की कुछ तस्वीरें दिखाते हैं। Rajnath Singh के नॉमिनेशन में आज लखनऊ में मुसलमानों की बड़ी तादाद नजर आई। ऐसी स्थिति में जबकि BJP से मुसलमानों का एक मोह भंग दिखाई देता है, खास करके उनके कैंपेन में जिस तरीके से इन दिनों हिंदू और मुस्लिम को लेकर के मैनिफेस्टो पर वॉर चल रहा है, कांग्रेस और, और BJP के बीच की लड़ाई हिंदू मुस्लिम में तब्दील हो गई है, लेकिन Rajnath Singh के नॉमिनेशन में लखनऊ में बड़ी तादाद मुसलमानों की नजर आई और ये कोई बुलाई हुई तादाद नहीं थी। दरअसल लखनऊ में मुस्लिम बिरादरी, खासकर शिया बिरादरी, अटल बिहारी वाजपेयी के ज़माने से ही BJP के साथ जुड़ी हुई है और Rajnath Singh उसी प्रथा को आगे बढ़ाते दिख रहे हैं, उसी विरासत को आगे बढ़ाते दिख रहे हैं। आज तक मुसलमानों के खिलाफ उन्होंने कभी कुछ बोला नहीं, एक समावेशी राजनीति करते दिखाई देते हैं। और आज जब UP Tak ने कई मुसलमानों से बातचीत की तो उनके मुंह से भी यही निकला है। जब UP Tak ने बात की कुछ मुसलमानों से कि आखिर इतने चेहरे कैसे दिख रहे हैं आ, उनके इस नॉमिनेशन में, तो सुनिए क्या कहा कुछ मुसलमानों ने।
और हमें तीसरी बार Rajnath Singh जी को मुसलमान जिताने जा रहा है, क्योंकि हिंदू मुसलमान जो करते हैं वो करें, उनका काम है। और जो गंगा जमनी तहजीब है हमारी जिंदा रहे, उस पर हम लोग काम कर रहे हैं। Rajnath Singh के साथ है कि भेदभाव नहीं है सरकार के अंदर, पूरब से पश्चिम तक लेके मुसलमान सुकून से सो रहा है। अगर सबसे ज्यादा घाटा अगर किसी का दंगों में होता तो मुसलमान का होता था, सबसे ज्यादा बंद वो होते थे, सबसे ज्यादा घर उनके फूके जाते थे। और उसके बाद ये कहा जाता था कि भारतीय जनता पार्टी का डर दिखा के वोट बैंक उनसे लिया जाता था। तो ये डर जो भारतीय जनता पार्टी को दिखाया जाता था कांग्रेस द्वारा, समाजवादी द्वारा, बीएसपी द्वारा, वो डर खत्म हो चुका है। इस सरकार ने, मोदी सरकार ने निकाल दिया।
खैर, ये तस्वीर लखनऊ की है और लखनऊ गंगा जमनी तहजीब का प्रतीक माना जाता है। ऐसे में ऐसी तस्वीरें भविष्य के लिए बहुत ही उम्मीदें जगाती हैं। तो ये था Aaj Ka UP. हम कल फिर हाजिर होंगे। हमें दीजिए इजाजत। नमस्कार।